कई बार ऐसे प्रदूशन तो सुने होंगे जैसे ध्वनी प्रदूशन यहां लगातार हो रहा है धूल का प्रदूशन भी होता रहता है और दूसे भी प्रदूशन होते हैं पॉलूशन रहता है पन्या फिकी रहती है नाली नर्दा होता है लेकिन आपने कभी प्रकास का प् प्रकास का प्रदूशन प्रकास का प्रदूशन क्या है कि पिछले 20 सालों में जैसे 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 बिज्ञान के अविश्कार बढ़ते चले गए हैं वैसे वैसे धरती 24 गंटे जगमगा रही है 24 गंटे 24 गंटे जब धरती जगमगाती है तो बहुत सारा पूरा का पूरा चैनल डिस्टर्ब होता है कैसा चैनल डिस्टर्ब होता है कि जो छोटे-छोटे कीडे रात में पैदा होते थे वे 24 घंटे जलने के कारण जो है उन्होंने पैदा होना ही बंद कर दिया समुद्र के जो जली जनतू रहते थे उन्होंने उपर आना बंद कर दिया पूरी की पूरी धर्ती में जब कभी भी आप देखेंगे देखेंगे आपको समझ में आएगा कि दुनिया में आज की ब्यश्विक समस्याइं बन रही है सबसे ज़्यादा प्रकास का प्रदूशन LED लगा दी 500 वाट की ज़रत हो चाये नहीं हो जल रही है रौस्णी दे रही है 1,000 वाट की इससे पूरी धर्ती 24 गंटे जग मगाती है 24 गंटे धर्ती जग मगाने के कारण कई लोगों को कैंसर होता है कई जीबों की उत्पत्ती बंद हो जाती है कई लोगों अपने माग से distract हो जाते हैं पंची रात में चिलाने लगते हैं बोलते हैं कभी आपने सुना रात में कववा बोलते हैं पहले नहीं सुना लेकिन आप रात में कववा बोल देता हैं चिडिया हैं चीहां-चीहां की आवाज कर लेती हैं कि प्रकास के ऐसा अद्वुत पदूशन है बंदू क कि जिससे पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा दिक्कत हो रही है मैं दुनिया के लोगों से इस बात को कहना चाहता हूँ जहां तक मेरी आवाद चली जाए कि जब आपको आपकी विद्दू तूर्जा का उपयोग खत्म हो जाए क्रप्या करके आप उसको बंद कर दीजे बड़े बड़े जितने भी शहर हैं बड़े बड़े विदेशों में जितने भी पोल्ट बने रहते हैं जैसे उनका उपयोग खत्म होता है सब को डिम करना सुरू कर दिया है सब में एक बोल्टेज रेगुलेटर लग जाते हैं आपको पता हो या नहीं पता हो मुझे नहीं पता जिससे आप अपने घर का पंखा रेगुलेट करते हैं उससे आप अपने घर का बल्फ भी रेगुलेट कर सकते हैं एक कनेक्शन जोड़ना पड़ता है बल्व दीरे दीरे तेज दीरे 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 दीमा होता रहता है भले आपके अंदर दान देने की बिल पेइमिंट करने की सामर्थ बहुत हो लेकिन प्रकास के प्रदूशन आने वाले समय में सबसे बड़ी महा मारिया लेकर की आएंगे और उसमें आपके घर के अंदर भी disease बढ़ेगी जितना जादा आँखों का इलाज खराना पड़ेगा यह सब प्रकास के प्रदूशन के कारण है आप इस बात को भी समझने का प्रयास करेंगे दूर तक पहचाने का भी प्रयास करेंगे